कहा जाता है कि जिस जगह पर Dmart का स्टोर होता है उसके 5 किलोमीटर के रेडियस में कोई भी किराना स्टोर खोलने की हिम्मत नहीं करता, क्योंकि बाकी के स्टोर्स अपने प्रोडक्ट को जिस प्राइस पर बेचते हैं, Dmart उसी सेम प्रोडक्ट को 20 से 30% कम रेट पर दे देता है। एक तरफ ये कंज्यूमर्स को सस्ते में सामान देता है, दूसरी तरफ अपने इन्वेस्टर्स को मैनीफोल्ड रिटर्न भी दे रहा। साल 2017 में Dmart सिर्फ तीन सौ रुपए के प्राइस पर अपना आईपीओ लेकर आया था, जिसने केवल साढ़े तीन साल के अंदर सात गुना से भी ज्यादा का रिटर्न दे दिया। लेकिन पिछले कुछ समय से इन्वेस्टर्स की टेंशन अब बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि एक समय इतना हाई रिटर्न देने वाला ये स्टॉक अब अपने पीक पॉइंट से 40% नीचे आ चुका है। तो आखिर इस भारी गिरावट का रीजन क्या है? क्या Dmart का खेल अब खत्म होने वाला है और कहीं इन सभी लॉसेस के पीछे रिलायंस रिटेल का हाथ तो नहीं है? आइए डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, Dmart के डाउनफॉल को समझने से पहले हमें इसके शुरुआती दिनों को जानना होगा कि ये अपने किस स्ट्रैटेजी से मार्केट में फेमस हुआ। Dmart की शुरुआत Radhakishan Damani ने साल 2002 में की थी। आपको बता दें कि Radhakishan Damani एक बहुत ही जाने माने इन्वेस्टर हैं, जहां स्टॉक मार्केट के बिग बुल राकेश झुंझुनवाला इनसे एडवाइस लेते थे। कहते हैं कि अगर आप एक अच्छे इन्वेस्टर हो तो ये आपको अच्छा बिजनेसमैन बनने में हेल्प करता है। और ये चीज हम Radhakishan Damani की मार्केटिंग स्ट्रेटजी और Dmart की अनएक्सपेक्टेड ग्रोथ से सीख भी सकते हैं। जब Radhakishan Damani अपना सुपरमार्केट खोलना चाहते थे तो उन्होंने इसके ऊपर खूब रिसर्च की, कई देशों की बड़ी-बड़ी सुपरमार्केट चैन को एक्सप्लोर किया और समझना चाहा कि वहां के कंज्यूमर्स क्या चीज खरीदना ज्यादा पसंद करते हैं। उस दौरान उन्होंने नोटिस किया कि लोग डिस्काउंट वाली चीजों की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं, पर केवल डिस्काउंट देकर वो ग्रोथ की सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते थे, क्योंकि उस समय पहले से ही फ्यूचर रिटेल ने अपना बिग बाजार ओपन कर रखा था, जो अच्छे डिस्काउंट भी ऑफर कर रहा था। ऐसे में उनकी सुपरमार्केट में कोई क्यों ही जाता। तो अब Radhakishan Damani ने ये प्लान बनाया कि वो बाकी के सुपरमार्केट से भी ज्यादा डिस्काउंट देंगे, पर यह काम उनके लिए बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग होने वाला था। तो इन चैलेंजेस को मात देने के लिए Radhakishan Damani ने कुछ स्ट्रेटजीज बनाई जिससे Dmart आज यहां तक पहुंच पाया। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि वो स्ट्रेटजीज थी क्या। Dmart की सबसे पहली स्ट्रेटजी थी कि वो किराए का स्टोर ना लेके खुद की जगह खरीदेंगे। इससे उनकी रेंटल कॉस्ट बचने लगी और उनकी जेब में ज्यादा प्रॉफिट जाने लगा। आज की बात करें तो Dmart के 80% स्टोर्स इनके खुद के हैं एंड इन्हें सिर्फ 20% स्टोर्स का ही रेंट देना पड़ता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि इसमें एक ही बार में ज्यादा फंड को इन्वेस्ट करना पड़ता है। अगर Dmart को एक स्टोर से प्रॉफिट कमाकर अपना दूसरा स्टोर ओपन करना हो तो उसे उस वक्त तक वेट करना पड़ेगा जब तक कि सफिशियंट अमाउंट कलेक्ट ना हो जाए। लेकिन ये चैलेंज भी Dmart के लिए सिर्फ शुरुआती दिनों तक ही था, क्योंकि जैसे जैसे इनके स्टोर्स के नंबर बढ़ते गए वैसे वैसे इनके प्रॉफिट भी बढ़ते चले गए। फॉर एग्जाम्पल, पहले जहां वो एक स्टोर के प्रॉफिट को कलेक्ट करके एक दूसरा स्टोर ओपन करने में तीन साल का समय लगाते थे, तो अब जब इनके पास तीन स्टोर हो गए तो सबका प्रॉफिट मिलाकर वो एक साल में एक स्टोर ओपन करने लगे। यानी शुरुआत इनकी भले ही स्लो थी, लेकिन बाद में Dmart का एक्सपेंशन तेज हो गया। दोस्तों, चाहे Dmart हो या कोई और सुपरमार्केट, ये एक बहुत ही कमाल की स्ट्रेटजी पर काम करते हैं जो है स्लॉटिंग फीस।
आप जो भी प्रोडक्ट सुपरमार्केट में देखते हैं, उन प्रोडक्ट को उस जगह पर रखने के लिए कंपनीज को एक स्लॉटिंग फीस चुकानी पड़ती है। इसे आप उस प्रोडक्ट का एंट्री फीस या किराया भी मान सकते हैं। अब ऐसा इसलिए क्योंकि सुपरमार्केट में डेली हजारों की संख्या में कस्टमर्स आते हैं, तो ऐसे में हर कंपनी चाहेगी कि उसका प्रोडक्ट लोगों के नजर में आए और ज्यादा से ज्यादा लोग उसे खरीद सकें। एक तरह से कह सकते हैं कि ये कंपनीज की मजबूरी होती है कि वो अपने प्रोडक्ट को वहां पर प्लेस करने के लिए Dmart या इस जैसे बाकी सुपरमार्केट को स्लॉटिंग फीस के नाम पर एक भारी रकम चुकाती है। अब बहुत से लोगों के मन में सवाल आता है कि Dmart एमआरपी से 20 से 30% डिस्काउंट देकर भी प्रॉफिटेबल बिजनेस कैसे बना हुआ है। तो आपको बता दें, इसके पीछे इसी स्लॉटिंग फीस का कमाल है। इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लो आपकी एक बिस्किट की कंपनी है और आप अपना बिस्किट Dmart में बेचना चाहते हैं। ऐसा करने के लिए आपको Dmart को स्लॉटिंग फीस देनी होगी। अब Dmart क्या करेगा कि वो स्लॉटिंग फीस के पैसों को डिस्काउंट में बदल देगा और आपके बिस्किट को हैवी डिस्काउंट पर सेल करेगा। एंड इसी स्ट्रैटेजी से Dmart future retail, Reliance या दूसरी सुपरमार्केट चैन से ज्यादा सस्ते में अपने प्रोडक्ट को सेल कर पाता है। अब डिस्काउंट तो ये लोग भी देते हैं, लेकिन इन्हें शॉप का रेंट एंड और भी कई तरह के खर्च की वजह से ये Dmart से कॉम्पीट नहीं कर पाते। ऐसे कई सुपरमार्केट्स हैं जो एक साल में बड़ा रेवेन्यू तो जनरेट करती हैं, लेकिन अगर हम उनकी एनुअल रिपोर्ट पर नजर डालें तो उनके एक्सपेंसेस इतने ज्यादा होते हैं कि प्रॉफिट बहुत ही कम बचता है। लेकिन Dmart ने हमेशा ही अपने एक्सपेंसेस को कम रखा है। आप कभी भी उनके स्टोर्स को लग्जरी डेकोरेशंस के साथ नहीं देखेंगे। एक साफ सुथरी जगह होगी जहां चीजों से भरे हुए रैक्स नजर आएंगे। इसके अलावा आपके आसपास बहुत सारे स्टाफ्स भी नहीं होंगे। स्टोर्स में लाइटिंग भी डिसेंट सी होगी ताकि आप आराम से प्रोडक्ट को देख सकें या उस पर लिखी हुई चीजों को पढ़ सकें। वहीं अगर आप रिलायंस रिटेल या बिग बाजार को देखेंगे तो वहां बेहतरीन लाइटिंग, सलीके से सजे हुए प्रोडक्ट्स और काफी वॉकिंग स्पेस दिखेगा जो इनके खर्चों को बढ़ा देता है। Dmart का मेन फोकस है आपको कम प्राइस पर प्रोडक्ट्स को अवेलेबल कराना, ना कि स्टोर में एक लग्जरी एक्सपीरियंस देना। और जब लोगों को एमआरपी से कम प्राइस पर चीजें मिलती हैं तो वो उसे बल्क में खरीदना ज्यादा पसंद करते हैं एंड इस तरह Dmart ह्यूज वॉल्यूम में प्रोडक्ट को सेल कर पाता है। अब एक तरफ ऑपरेशनल कॉस्ट काफी कम हो गया, ऊपर से ज्यादा क्वांटिटी में प्रोडक्ट सेल हो रहा, जो Dmart के लिए अपने कॉम्पिटिटर्स से ऊपर रहने और उनसे ज्यादा प्रॉफिट कमाने का हमेशा ही एक बड़ा रीजन रहा है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर 2014-15 की रिपोर्ट देखें तो Dmart के सबसे बड़े कॉम्पिटिटर फ्यूचर रिटेल ने जहां एक सौ तिरपन करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया, वहीं रिलायंस रिटेल ने एक सौ उनसठ करोड़ रुपए का। लेकिन उसी दौरान Dmart का प्रॉफिट था 211 करोड़ रुपए। लेकिन दोस्तों, पिछले एक डेढ़ साल से Dmart की हालत अब बिगड़ती नजर आ रही है, क्योंकि अक्टूबर 2021 में जहां इसका शेयर प्राइस 5,900 रुपए था, अब वो गिर के उनतालीस सौ रुपए पर आ गया है। लेकिन हमेशा से एक अच्छा रिटर्न देने वाली इस प्रॉफिटेबल कंपनी के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ कि इसका शेयर प्राइस इतनी तेजी से नीचे आ रहा है?
आइए इसके पीछे के असली वजह को समझते हैं। दोस्तों Dmart का सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर था फ्यूचर रिटेल, जिसकी शुरुआत 2002 में हुई थी और डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तब यही दोनों आपस में एक दूसरे को कॉम्पीट कर रहे थे। लेकिन 2006 में रिलायंस रिटेल की शुरुआत होती है एंड तब से Dmart का कंपटीशन और भी ज्यादा हाई हो गया। लेकिन तब इसका असर कभी भी इसकी सेल्स या प्रॉफिट पर नहीं पड़ा, बल्कि वो साल दर साल खुद को एक्सपेंड करता गया। मगर पिछले चार से पांच सालों में मुकेश अंबानी का मेन फोकस रिलायंस रिटेल पर ही रहा है, क्योंकि वो एफएमसीजी मार्केट में अपनी पकड़ को मजबूत बनाना चाहते हैं। यही रीजन है कि जहां रिलायंस रिटेल का रेवेन्यू 2022 में 1.99 लाख करोड़ रुपए था, वो 2023 में 2.6 लाख करोड़ हो गया, जो 30% का इंक्रीज था। और अगर हम इसके रेवेन्यू को Dmart से कंपेयर करें तो ये पांच गुना ज्यादा है। इसके अलावा बात करें एक्सपेंशन की तो वो भी रिलायंस रिटेल के फेवर में जाता है, क्योंकि इन्होंने 2006 में एक स्टोर से शुरुआत की थी और आज इनके पास 3300 से भी ज्यादा स्टोर्स हैं। वहीं Dmart के पास अभी भी केवल 324 स्टोर्स हैं। ये एक्सपेंशन कहीं ना कहीं Dmart पर इंपैक्ट डाल रहा है। लेकिन एक और चीज जिससे इसको कंपटीशन का सामना करना पड़ रहा है वो है ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म। पहले जहां Dmart के बिगेस्ट कॉम्पिटिटर्स थे फ्यूचर रिटेल और रिलायंस रिटेल, वहीं अब Zepto, Big Basket, Jio Market, Dunzo, Flipkart super market, Grofers और अमेजॉन पेंट्री जैसे कई कॉम्पिटिटर्स मार्केट में पैर जमा चुके हैं। इसको देखते हुए Dmart ने भी Dmart रेडी नाम की एक ई कॉमर्स बिजनेस की शुरुआत की, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2021 में इसे 80.62 करोड़ रुपए का लॉस हुआ, तो फाइनेंशियल ईयर 2022 में 142 करोड़ रुपए का। और इन सब का असर कंपनी के शेयर प्राइस पर भी देखा जा सकता है। अब समझते हैं Dmart के डाउनफॉल का दूसरा रीजन, जो है लोअर कंज्यूमर स्पेंडिंग। दोस्तों पिछले कुछ सालों में इन्फ्लेशन रेट बहुत ही तेजी से बढ़ा है। 2022 में इन्फ्लेशन रेट 6.67% था, वहीं 2021 में 5.51%। बढ़ते इन्फ्लेशन रेट का इंपैक्ट ये पड़ता है कि इससे लोगों की परचेजिंग पावर कम हो जाती है। एग्जाम्पल के लिए मान लो अगर कोई बीस हजार रुपए कमा रहा है और आठ हजार ग्रोसरी पर खर्च कर रहा है, पांच हजार मेडिसिन पर और दो से तीन हजार रुपए ट्रांसपोर्टेशन पर, तब भी उसके पास चार हजार रुपए एक्स्ट्रा बच जाते हैं, जिससे वो एडिशनल चीजें जैसे कि कपड़े, कर्टेन, डेकोरेटिव आइटम्स या कोई भी ऐसी चीज खरीद सकता है जिसकी उसे बहुत ज्यादा जरूरत ना हो। लेकिन जब महंगाई बढ़ जाती है तो ग्रोसरी पर 8000 की जगह 10,000 और मेडिसिन पर 5 की जगह 8000 खर्च होने लगते हैं। तो लोगों के पास इतने पैसे ही नहीं बचते कि वो एडिशनल चीजों को खरीदने के बारे में सोचें। एंड इस चीज का सीधा इंपैक्ट पड़ा Dmart पर। इसके जनरल मर्चेंडाइज और अपेरल सेगमेंट, जिसमें टॉयज, क्रॉकरी और गारमेंट्स जैसे प्रोडक्ट्स आते हैं, जिससे Dmart लगभग 23% रेवेन्यू जनरेट करता था, उसकी सेल अब बहुत ही ज्यादा कम हो गई है और लोअर कंज्यूमर स्पेंडिंग की वजह से कंपनी के प्रॉफिट पर काफी इंपैक्ट पड़ रहा है। बात करें Dmart के डाउनफॉल की तीसरी सबसे बड़ी वजह की, तो वो है लो मार्जिन। दोस्तों इन्फ्लेशन का कोई खास इंपैक्ट ग्रोसरी आइटम्स पर नहीं पड़ता है, क्योंकि लोग राइस, ऑयल, स्पाइसेस या कोई भी प्रोडक्ट जिसे वो डेली कंज्यूम करते हैं उसे तो खरीदेंगे ही, क्योंकि ये एसेंशियल प्रोडक्ट्स के कैटेगरी में आते हैं। पर Dmart के साथ प्रॉब्लम ये है कि इन सारे प्रोडक्ट्स पर उसे बहुत ही कम मार्जिन रिसीव होता है, वहीं नॉन एसेंशियल प्रोडक्ट्स पर इसे ज्यादा मार्जिन रिसीव होता है। इसलिए अगर ग्रोसरी पर ज्यादा मार्जिन नहीं मिल रहा तो नॉन एसेंशियल आइटम से मिलने वाला मार्जिन प्रॉफिट को मेंटेन करके रखता है।
लेकिन जब से इन्फ्लेशन अपने पीक पर है, लोगों ने नॉन एसेंशियल आइटम से दूरी बना ली है, जिससे इसकी प्रॉफिट पर बहुत ही बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है। इवन कंपनी ने भी शेयर प्राइस कम होने का यही एक रीजन बताया है। Dmart के डाउनफॉल का चौथा सबसे बड़ा रीजन है sluggish rate of store expansion. दोस्तों, रिलायंस स्टोर के एक्सपेंशन की बात तो हमने पहले ही की कि कैसे वो तेजी से अपने स्टोर्स को एक्सपेंड करके एफएमसीजी में लीडर बनने की कोशिश कर रहा है। उसी दौरान उसने देखा कि फ्यूचर रिटेल के पास 200 से भी ज्यादा स्टोर्स ऐसे हैं जिसका उसने लंबे समय से किराया नहीं दिया है। ऐसे में रिलायंस ने लैंडलॉर्ड से बात करके इन स्टोर्स में रिलायंस रिटेल का बोर्ड लगाकर वहां अपना खुद का स्टोर रन करने लगा, जिससे कम पैसे और कम समय में इसे 200 नए स्टोर्स मिल गए। इस रैपिड एक्सपेंशन को देखकर Dmart को भी लगा कि उसे अगर कंपटीशन में आगे निकलना है तो अपने स्टोर्स को ज्यादा से ज्यादा शहरों में ओपन करना होगा। इसी वजह से पिछले साल Dmart ने अराउंड 50 नए स्टोर्स ओपन किए थे, लेकिन 2023 में अभी तक Dmart ने केवल 22 स्टोर्स ही ओपन किए हैं। यानी कि लास्ट ईयर वाले ग्रोथ को मैच करने के लिए कंपनी को अभी भी और भी 28 स्टोर्स ऐड करने होंगे। लेकिन जिस तरह हर क्वार्टर में इनके नए स्टोर्स की संख्या डिक्लाइन होती जा रही है, उसको देखकर ये नहीं लगता कि कंपनी इस गोल को अचीव कर पाएगी। खैर, हमारे लिए ये जानना भी जरूरी है कि आखिर इन स्टोर्स का एक्सपेंशन इतना स्लो क्यों हो गया है। तो इसका सबसे पहला रीजन है फंड की कमी और दूसरा रीजन है रियल एस्टेट के बढ़ते प्राइस। जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि Dmart अपना स्टोर खुद की प्रॉपर्टी पर ओपन करता है। ऐसे में मैनेजमेंट का कहना है कि रियल एस्टेट के बढ़ते प्राइस की वजह से वो तेजी से अपने स्टोर्स को एक्सपैंड नहीं कर पा रहे। दोस्तों, Dmart एक बहुत ही कंजर्वेटिव कंपनी है जो लोन के दम पर अपना रैपिड एक्सपेंशन नहीं करती, बल्कि प्रॉपर प्लानिंग के साथ एक स्टडी ग्रोथ की तरफ बढ़ने में विश्वास रखती है। इसलिए फंड की कमी और रियल एस्टेट के बढ़ते दाम की वजह से इसने अपना एक्सपेंशन स्लो कर रखा है। दोस्तों, Dmart के डाउनफॉल का पांचवा सबसे बड़ा रीजन है इसका valuation and PE ratio. DMart का आईपीओ तीन सौ रुपए पर लॉन्च हुआ था, जिसकी शेयर मार्केट में लिस्टिंग हुई अराउंड छह सौ पचास रुपए पर। इसके बाद से कंपनी के शेयर प्राइस में लगातार ग्रोथ देखने को मिली। जब कंपनी अच्छी रिटर्न दे रही थी तो इसको देखकर बहुत सारे इन्वेस्टर्स इसमें इंटरेस्ट लेने लगे, जिससे इसका पीई रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग रेशियो 200 से भी ज्यादा हो गया। लेकिन जब इन्वेस्टर्स ने रियलाइज किया कि हर साल ये कंपनी केवल 25 से 30% के रेवेन्यू ग्रोथ के साथ बढ़ रही है, तो उनके लिए ये काफी डिसअपॉइंटिंग था, क्योंकि अगर कोई इन्वेस्टर ज्यादा पैसे इन्वेस्ट करके किसी शेयर को खरीदता है तो वो हाई रिटर्न भी एक्सपेक्ट करेगा। लेकिन जब ऐसा नहीं होता तो धीरे धीरे उन्हें समझ आने लगता है कि कंपनी के शेयर प्राइस ओवर वैल्यूड है। इसके बाद इन्वेस्टर्स निगेटिव हो जाते हैं और शेयर प्राइस में गिरावट आती है। अब यहाँ तक तो बात हुई उन रीजंस की जिनकी वजह से Dmart के शेयर प्राइस में गिरावट आ रहे हैं, लेकिन क्या अभी भी पॉसिबिलिटी है कि कंपनी फिर से पहले जैसी प्रॉफिटेबल बन सके? जी हाँ, बिल्कुल है। और इसका सबसे पहला तरीका है एक्सपेंशन। अगर आप नोटिस करेंगे तो Dmart के ज्यादातर स्टोर्स किसी स्पेसिफिक एरिया तक ही लिमिटेड हैं। फॉर एग्जांपल मुंबई में इसके 55 स्टोर्स हैं तो दिल्ली में 12। लेकिन एनसीआर जहां इसे एक बड़ा कंज्यूमर बेस मिल सकता है, वहां इनके एक भी स्टोर्स नहीं मौजूद हैं। ऐसा शुरुआत से ही देखा गया है कि Dmart अपने आसपास के एरियाज में ही ज्यादा फोकस्ड रहता है और ऐसे कई सिटीज में अभी तक पहुंचा ही नहीं जहां इसे बड़ा कस्टमर बेस मिल सकता है।
वहीं रिलायंस रिटेल की बात करें तो वो इसके बाद में आया, लेकिन ऑनलाइन हो या ऑफलाइन वो हर जगह अपना स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस बना लिया, जबकि Dmart का ऑनलाइन प्रेजेंस अभी भी बहुत ज्यादा वीक है और उस पर ज्यादा काम करने की जरूरत है। दोस्तों, रिलायंस की बिजनेस स्ट्रेटजी मैक्सिमम टाइम यही रहती है कि वो भारी डिस्काउंट देकर एक बड़ा कंज्यूमर बेस बनाता है और जब वो इसमें कामयाब हो जाता है तो प्राइस को इंक्रीज कर देता है, जबकि Dmart के साथ ऐसा नहीं है। इनके प्राइस अभी तक वैसे ही हैं जैसे पहले थे, इसलिए आगे चलकर हो सकता है कि Dmart फिर से पटरी पर आ जाए। इसके अलावा जेप्टो, ग्रोफर्स और जोमेटो भी पहले से ही लॉस में हैं। ऐसे में ये कंपनीज ज्यादा समय तक डिस्काउंट अफोर्ड नहीं कर सकती और ये Dmart के लिए एक प्लस पॉइंट हो सकता है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या Dmart पहले जैसे कमबैक कर पाएगा या नहीं? अपना ओपिनियन हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसी तरह अगर आप जानना चाहते हैं कि एप्पल कंपनी कैसे दुनिया को बेवकूफ बनाती है तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही।